आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार आप सभी का बहुत सौगत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट मैं हू नितिन कुमार उत्तर प्रदेश में जहां एक तरफ शपत ग्रहन समहारों की तैयारियां चल रही हैं कौन डिप्टी सीम बनेगा उसकी कुवायत तेज है लगातार बैट के चल रही है लगातार मुलाकातों का दौर जा रही है और लगबग सभी विधायक लखनव से दिल्ली एक किये हुए है कोशिश है कि इस बार उत्तर प्रदेश में एक मजबूत टीम उतारी जाए क्योंकि उत्तर प्रदेश का चुनाओ तो बीजेपी ने जीत लिया है लेकिन अब उनके सामने एक बड़ी लड़ाई है और वो है चौबीस के चुनाओ की और इसी को देखते हुए एक मजबूत टीम उतारना बीजेपी के लिए बहुत जरूरी है बीजेपी चाहती है कि हर गुड़ा गड़ित जिसमें जातीगत समीकरण हैं जिसमें धार्मिक समीकरण हैं जिसमें चेत्रिय समीकरण हैं जिसमें उनके नेताओं के बहतर माप दंड और रिजल्ट शामिल हैं उन्होंने बहतर काम करके अलग-अलग तरह के अलग-अलग वर्गों के लोगों को एक तरह से साध करके बीजेपी में वोट कर आया है इन सबी को संकलित करके उनके बीच के नेताओं को ही इस बार की कैबिनेट में जगहा दी जाए और मजबूती से उत्तर प्रदेश में इस बार जो तयारी है 24 की वो की जाए फिलहाल जहां एक तरफ सरकार पूरी कोशिश और पूरी तयारी कर रही है चीजों को वैवस्थित करने की और जल से जल उत्तर प्रदेश में काम शुरू करने की अपने दूसरे कारेकाल की बीजेपी की तरफ से तो वही आज उत्तर प्रदेश की राजनीती में सरकार के कारेकाल से पहले ही एक बड़ा वाक्या घटा है आज पूर मुख्यमंत्री अकलेश यादो जो की करहल की विरानसभा सीट से चुनाव जीत करके आये थे मुख्यमंत्री के दावेदार थे चुनाव तो समाजवादी पार्टी नहीं जीती लेकिन अकलेश यादो वहाँ से चुनाव जीत गए थे और लगभग सभी को उम्मीद ये थी कि इस बार अकलेश यादो अपनी विधानसभा की सीट छोड़ करके फिर से लोकसभा समहालते हुए दिल्ली में उत्तर प्रदेश की लड़ाई लड़ेंगे और लगभग सभी को ये अनुमान हो गया था कि समाजवादी पार्टी के गड़बंधन के प्रस्पा के राष्टी अध्यक्ष शुपाल सिंग यादो को उत्तर प्रदेश विधान सभा में मजबूत जिम्मेदारी दी जाएगी फिलाल जिम्मेदारी दी जाएगी या नहीं दी जाएगी इस पर अभी कहपाना बहुत मुश्किल है लेकिन अकलेश यादों ने आज अपनी सांसदिय सीट को छोड़ करके वहां से स्तीफा दे करके उत्तर प्रदेश में बीजेपी के खिलाफ खुद को खड़ा करते हुए और समाजवादी पार्टी को मजबूत करने के लिए उत्तर प्रदेश को चुना है और ये कहा है कि ह हम विधायक रहते हुए विधान सभा के जरिये उत्तर प्रदेश में सरकार की नीतियों के खिलाफ खड़े होंगे ये बड़ा एहम फैसला है हाला कि अब से कुछ दिनों पहले 16 तारीक की एक डिबेट में समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता जाविद एहमद साब मौज का फैसला होता है उस फैसले पर सब अमल करते हैं और इसी डिबेट में जोहारी आज की डिबेट है और 16 तारीक की डिबेट में सुभाष यादो जी भी मौजूद थे जनता संगर्श बोर्चा के समाज सेवी भी हैं उन्होंने भी जाविद आमत से ये सवाल पूछे थे कि अगर अकलेश यादो मुख्यमंत्री बन जाते तो जरूरी नहीं था कि वो किसी विधान सभा सीट से जीत कर ही मुख्यमंत्री बनते वो MLC बन सकते थे अगर हार गए हैं तो उन्हें उत्तर प्रदेश में रहना बहुत जरूरी है और कुछ उसी तरह से ही आज वाक्या बहुत जरूरी है चर्चा में आगे बढ़ने का बहुत जरूरी है पहले कुछ बयान सुनिए और उस बयान के बाद हम इस डिबेट को आगे बढ़ाते है जाविद भाई मैं यह पूछ रहा था अकलेश यादो को इस वक्त जादा जरूरत उत्तर प्रदेश की है या फिर उत्तर प्रदेश की जनता को अकलेश यादो की जारदा जरूरत है जैसा कि आप लोग कह रहे हैं तो उसके बावजूद वो अपनी विधान सभा की सीट छोड़कर के दिल्ली के लिए जा रहा है ऐसा कुछ समझ नहीं आ रहा है और यह सवाल काईना कई सपाईयों के मन में बीवना हुआ है और जो सपा को वोट करते हैं उनके मन में विखे नितिन भाइट सुभाज जी ने वी का दोनों सवाल एक जैसे हैं निश्चित रूप से लेका और अखलेश जी के नेक्तित में सवच पर कारकर्ता निश्चित रूप से उतरेंगे अखलेश जी की अगवा जावेद भाई आपकी बात से चलिए मैं एक सेकेंड के लिए अग्री भी कर लेता हूं लेकिन जब अकलेश यादव जी को दिल्ली में रहके राजनीती करनी थी तो उनको क्या जरूत थी मैंपूरी की करल सीट से चुनाव लड़ने की अगर मैंडेट आ जाता तो मुख्यमं क्रिण बन गये होते उनको विदान सभान लड़ना ही नहीं था अगर विदान सभाल लड़ा और उस्तर प्रदेश की जन्ताना ने उन्हें विloram Wousse में वहीं में वो दिल्ली क्यों जा रहे संसी ने, और तो कहीं ने कि ऊत्च नहीं कि अवे अगर आपने आपने सवाल को का जवाप नहीं ना इन टो यह पूछा कि अगर आपके में दिल्ली की राजनीती करनी है अगर बाई दो वे मान लीजिए अगर के मेंडेट आ गया होता मुख्यमंत्री बनते अकले जी तो जैसे पिछली बार बने तो इस बार करहल से चुनाव लड़ने की आउसकता क्यों आन पड़ी उनको जब उनको दिल्ली की राजनिती करनी है तो आउसकता नहीं पड़ी एक पास्टी का फायतला था योगी जी को भ और यादी भी MLC बन जाते एक DPCM MLC से ही तो यह कोई एक राजनितिक दल में मैं धिनाई नहीं कर रहा हूं लेकिन एक राजनितिक दल में हुआ परिस्टितियों वस्त या समय समय पर सभी राजनितिक दलों में हुआ यह हम आप अच्छी तरीके से जाते हैं उत्तर प्रद करेंगे तो इसको अलग अलग लेने की कहीं पर कोई आउसकता नहीं है निश्चित रूप से हम आपका आभार जर्श करते हैं तुबाज जी नितिन्माई कि आपने सवाल ख़ड़े की हैं अगर हमारे सामने तो हम उन सवालों के जवाब में ख़ड़े ताबित होंगे यह टेट दिन आख पुएंग का हैं विदान सवाग चुनाव में समाज जी पार्टी को उत्तर बदेश की जनता में समर्तन दिया है आधर नी एकलेश जादों जी ने इसक लिए आज लोक सभा सी सदस्ता से इस्तिफा दे दिया है विदान सबाने के लिए जनता के मुझ्वों को सड़ा से सबन तक उठाने के लिए आधरनी अकले जाबोजी उत्तरवदेश की विदान सभा में बने रहे हैं यह उनकी मर्जी है लोगसभा से इस्तिफा दिया है इसलिए क्योंकि लोगसभा वहां लड़ने कैसे जाते और वहां पर इनकी इतनी ज्यादा खराब पोजीश कि वहां से चुनाव नहीं लड़े करहल में जाकर कि चुनाव लड़े इसलिए वहां इस्तिफा दिया और जनता ने वहां नकार दिया इनको और अभी मेले का करके देखते हैं क्या पर अब हम इस डिबेट को आगे बढ़ाते हुए एक बर फिर से इस मुद्दे पर चर्च करते हुए नजर आएंगे क्योंकि आज उस डिबेट का काफी कुछ असर हुआ और अकलेश यादो ने अपनी जो विधान सभा सीट है उसे चुना है लोग सभा सीट के मुकाबले सबसे पहले महवानों से आपको रुबरू कराता हूँ अप फिर इस चर्चा को में शुरू करूंगा रामनिवास यादो जी हमाईसाथ बीजेपी से जुड़े हुए हैं इसके लावा दिली पियादो जी हमाईसाथ प्रस्पा से जुड़े हुए हैं सुभाज यादो जी जनता संकश मोर्चा से जुड़े हैं जाविद आइमद साब हमाईसाथ समाजवधी पार्टी से जुड़े हुए हैं और अमनिट आगे हमाईसाथ कॉंगरे से जुड़े हुए हैं सुभाज जी और जाविद भाई उस दिन की बी डिबेट में थे और इन्ही दोनों की समस्या का सामना करना पड़ेगा भविश में उसके संकेत मिल गए हैं अकलेश यादों ने अपनी विधानसभा की सीट को चुना है लोगसभा की सीट के मुकाबले तो अब कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए समस्या बढ़िए क्या आपको लगता है लोगसभास से इस्तिफा दिया है क्योंकि उनको पता था अगर विधानसभा हम छोड़ देंगे तो विधानसभा महार जाएंगे जिस तरह से इतने संगर्स के बवजूद पूरा परिवारी यहां तक नेता जी भी गए परचार में तब जाके जीते हैं तो इसलिए उनको अखिलेज जी पार्टी के राष्टी अधिज हैं तो सारे पत रखना चाहते हैं उसी के द्वारा उन्होंने एक नया काम किया है कि चाचा नेता प्रतिपक्ष न बने इसलिए स्वेम बनना है तो यह स्वागत है उनका और उनका जनता की समस्याओं से कोई सरोकार नहीं है अभी तो खाली अपने परिवार और चाचा से लड़ें उसके आद 27 जवाएगा तब देखा जाएगा उनको यहां पर कोई कोई कॉंट्रोवर्सी चल लही है दोनों के बीच अकले चादों चाहते हैं कि वो नेता प्रतिपक्ष बने इस वज़े से उन्होंने इस तरह का बाता है अभी मेडिया में लगाता रहा था कि इस उपाल जी बनेंगे नेता प्रतिपक्ष लेकिन जैसे मेडिया में उनको फेवर में प्रतिपक्ष बन जाएंगे तो उतर प्रदेश से हमारा सफाया हो जाएगा और यह पूरे चुनाओं में अपने चाचा यहां सही लड बहुत स्वागत है आपका उस दिन भी आद इस डिवेट में थे जहां पर आपसे इस सवाल पूछे गए थे और आज कहीं न कहीं उस पर एक बड़ा फैसला आप लोगों की तरफ से लिया गया है कि अकलेश आदो उत्तर प्रदेश में रहेंगे जो कि कहीं न कहीं वक्त की मा से विदान सभा का चुनाओं नहीं लड़ा और इसी डर के मारे उन्होंने इस सीट को भी छोड़ दिया और दूसरी चीज यह भी कि आपसी लड़ाई अभी चल रही है शुपाल जी और अकलेश जी के बीच में और इसी वज़े से इस तरह का फैसला अकलेश ने लिया क्यो कि जो सवाल आप लोगों ने खरे की हैं उस पर खरेता भी तो आज वह समय भी आ गया अखलेश जी और तमाजवादी पासी अपने संघस को नहीं क्या सकती है और संघस की चंता संघस वादियों में और अखलेश जी में कूंकर अलीज अब तमाम अनागल आरोस जी सरीके से बास्की जिलता पाटी लगाते हैं अब आज उन आरोसों का कुछ मतला वाउसित नहीं है जो लोग बेट्वूम कर जात कर परिवारों को कोरने की कवाइब करते हैं जो लोग फोदर और सोल रहें कभी भाजावाद से आयोग्यां से लाओ रहें कभी अभूरा से लाओ रहे आप आजमगव फते करने के लिए इस पर चर्चा करने के बजाए जवाद जहीं से बचने के लिए आप अनरगल कोई प्रलाब करेगा तो उसका क्या हो चुकता है आप को इतने दिज GFF होगे, एरिख्व तार होगे, टीन होगे, दो होगे, काउन होगा, काउन नहीं होगा यह सब तो डिज दिम इसको काउन कर दा है That goes 100-100 звон इसको अध्यकर शुफालजी को जो ने वहरएंगे及 आरोप का एारोप गसानाथी संहरा है योगी आभिस्तनाथ प्रदानमंतिरी रहें ते लड़ रहें ते लड़ है यह दुन ने देख रहिए तब देख रहें एक इसाट रही है कई किस से लव रहा है किसके यहां जगडा है अँचिन ने बदिक कैना पढंगा कि हम को परिवाद वांसे दूर जाना पढ़ेगा जो आप लोगों की भावना थी जो प्रदेश की जन्ता की भावना थी उसका अखलेश जी ने पुरा सम्मान किया है इस निर्वे के ताफ इस संकल्स के ताफ कि हम उस्तर प्रदेश में संगल्स का मैदान छोड़ने नहीं जा रहे हैं और भारती जन्ता पार्टी छड़िक प शुपाल जी से कुछ मामला सही नहीं चल रहा है और इसी वज़े से अकलेश आदो ने फैसला लिया है इसमें कितनी सच्चा ही है यह आरोप लगाने के लिए कोई आरोप लगाता रहे कोई प्रायोजिस करता रहे आरोप मिसिन भाई आप भी अच्छी तरह जानते इतना आपका सक्री पत्रकार्टा का जीवन है कि आपकी भी हर चीजों पर नजर रहती है कहाँ पर यह सब घर्वनितिक मामले होते हैं कि कोई पार्टी किस तरीके से करेगी यह कोई भारती जन्ता पार्टी तोलिई है समाजवादी पार्टी कि जहां पर लोग तर्ट के नाम पर अभी तक अरे मुखमंतिरी पार्टी साय करेगी कि विधान मंदल दल साय करेगा नेता प्रसबच काउन होगा अचा ये जावेद भाई ये बीजेपी वालों को बहुत इसमें मज़ा आता है ये पता करने में कि कहां लडाई हो रही कहां नहीं हो रही है अच्छा इनके पास काम क्या है यह हुँ रही है आपके कुछ प्रत्याशियों के साथ मार पीट हो रही सुनने में आया है कुछ करते रहेंगे यह जो कुछ भी करते हैं वो सब अपनी मसींजी के सब्सक्राइब करने में लिए आप पर्चा चीन लीजिए आप नामांकर मत करने दीजिए आप महिरा अगर प्रस्तावत सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद आप किसी ना किसी मामले कि यहां हमें छिप जाईए कि अरे यह तो हम यह तब हमने किया ही नहीं उसके खिलाब कारवाई की आज तक आप दिलीब जी फैसला आया है अकलेश जी की तरफ से कि वो उत्तर प्रदेश में ही रहेंगे विधान सभा से लड़ाई लड़ेंगे उत्तर प्रदेश की और उत्तर प्रदेश सरकार के खिलाफ आप लोग इस फैसले को किस नजर से देखते हैं और आप लोगों का अगला कद क्या होगा क्योंकि सुनने में आ रहा था कि शुपाल जी को जिम्मिदारी दी जा सकती है लेकिन अकलेश अगर आ रहे तो जाहिर से बाते शुपाल जी की जिम्मिदारिया भी कम हो नितिन जी मानने राष्टी अध्यक्स समाजवादी पार्टी अखलेस यादो जी का जो इस्तीफा लोगसभा का जो है लिया गया वो बहुत ही सराहनी और जो है स्वागत योग्य है आज के परदीश में क्योंकि जो राजनीत उत्तर प्रदेश की राजनीत चल रही है और दे में जो है आपके उत्तर प्रदेश का आने वाला है उस नजरिये से कर देखा जा तो जो है मनी अखलेस यादो जी ने जो है एक एतिहासिक और जो है रणनीतिक जो है फैसला लिया है जिससे प्रदेश ठगा जा रहा है जन्ता ठगी जा रही है निश्चित तोर पे अखलेश यादो जी वहाँ पे विधान सबा में रहेंगे तो ये बीजेपी क्यों कह रही है कि पहली चीज तो ये कि अखलेश यादो आजमगण में उनकी समस्या बहुत जादा थी इस वज़े से वो छोड़ कर चले आया और दूसरी चीज ये कि वो इस गड़бंधन को नेता जो ये माननी तो जो भी मैंड़ेट आया हमारे लिए जितनी भी सीतेश आई है वो नेता है वो उनका जो है अपना राइध है अगया उस पर जो पे जो सर्मान हो तो इसमें कोई Ladies लोगों के जो में लोगों चलती रहती आईसा कुछ नहीं रहा लहा जो भी होगा करेंगे जो है अखलेस यादो जी और शिपाल यादो जी चेक सुबाश यादो जी हमाई साथ जुड़े हुए सुबाश जी सोला तारीकी डिवेट थी आप भी उसमें शामिल थे आपने भी कई सवाल पूचे थे जावेद भाई से और आज उन सवालों के जवाब जो है वो मिल गए है अब उत्तर प्रदेश की लड़ाई किस तरीके से समझवादी पार्टी लड़ेगी दूसरी चीज़ क्या बीजेपी को इस फैसले से कुछ समस्या हो सकती है और तीसरी चीज क्या प्रस्पा के साथ एक बार फिर से गलत हुआ देकि नितिन जी पहले सवाल का तो जवाब मैं यह दूँ कि मेरे उस दिन की जो सोरा तारीकी जो डिवेड थी उसके अंदर के जो पूरी तरीके से जो मेरे सवाल थे उनका जाव पूरा नहीं मिला है अच्छा अब इस सवाल का जाव मिला है कि उन्होंने लोग सभा की सद्धा पस्ते इस्तिफा दे दिया यानि को उत्तर प्रदेश के अंदर रहेंगे लेकिन मुक्ष मुद्धा यह कि वह नेता परतिवक्ष बने तो दिद्ली के अंदर भी बैट की राज निइती कर सकता है उस दिन के फैसले पे यह सहमेथी चाता रहे थे आज के प्रस्पा के नेता ने भी आपी बोली प्रस्पा प्रवक्ता ने भी कि कि आज जो हूँए वही फैसलेगा सवागत्यों के कदम है और उस दिन बहीं एक प्रदेश के पूरो मुख्य मंत्री अकले शादो अगर विधान सभा के अंदर रहते हैं तो जाहिर सी बात कहीं है कि भारती जन्ता पार्टी के उपर एक मनो विग्ञानिक दबाव तो बनेगा ही साथ ही समाजवादी पार्टी के और गडबंधन के जूबी कारे करता उन इनका नेटरत उत्तर-प्रदेश के अन्दर उनके हकी लड़ाई लड़ रहा है तो कहीं ने क dilemma लड़ाई कर दो अलग बात है कि इतना सब्सक्राएं में बहुत रहतार सफल नहीं हो सका इसके वज़े से आज विपक्ष के अंदर बैटने के लिए मजबूर है यह शुपाल जी का जो मैटर चल रहा है मैं समझता है कि शुपाल जी नेत्रुत में आज आते इस वुझे से अकलेश आदो वापस चले आएं कि हो सकता है राम निवास जादो जी की बातों से मैं उत्ता इतिफाक ने रखता लेकिन हां कहीं ने कहीं हो भी सकता है शायद अकलेश आदो को यह अंदर राश्तो रक्षा की भावना हो इसके वज़े से उनको नेत्रुत नहीं देना चाह रहे हैं जबकि वास्तविक्ता तो अब प्रियंका गांधी से स्तीफा मांग रहे हैं वो कह रहे हैं कि पहले जब चुना वहारा गया तो जो जिम्मेदार रहे हैं उनसे स्तीफा ले लिया गया था अब प्रियंका गांधी भी स्तीफा दें ये सब क्या है बाई आपको नहीं पता था कि ये मुद्धे आने वाले हैं अबल भाई क्या है था है काया है और आपको ये आपके आपके हैं नहीं आहीं पर लोगीसे नहीं बिला भाई वह कहें रहे हैं तो चैश्तीफा को शुना नहीं बुभ्या किम्धें नहीं बाई जहां तक सवाल की बात है, जो भातिजंदा पाइटी है और केंटरवेस पाइटी है, जो पुब्लीक की पाइटी है, वह सवाल उस्ते है, पफो है इसकी बात, पोई जरूर सवाल उठेंगे, लेकिन जहां तक प्रियंकर जी की बात है, जब यहां उस्तिपरदेश में आई, बड़ी चुनोती है लेकिन उन्हीं चुनोती हो के बीच में जोड़े सवाल करने वाले लोग हैं, यह भी खाखते हैं कि इनके लिए सवाल बता है कि उन्होंने अगर अगर उस्तिपरदेश से हैं, जहां जहां कोगने सवाटी चुनाव हारी है, तो उनके बूत पर किस्नी पड़े हैं, हम सवाल जबी कर रहे हैं कि जब हम अपना गूजितातर भेज हैं, अब वो लोग जिस्तने उस प्रदेश में चुनाव लड़ा जा रहा था, वांसे गायब ते, जो जो तारे बड़े नेता हैं, जिन लोगोंने लड़ाया देखिए, सचिंपाल लिड़गी जो लोग निया, जो लोग चवाल उतारें, इस ते कि वो कहां पर ये सवाल उन पर न उताए गाए, वो तक्तावी बनाई खातरें जब इस ताना था जटार के लड़ने का मोगा था, जन्ता की सरब खड़े होने का मोगा था, तो वो शांत रहे, आप कैसे लड़ेंगे अजिस मंदिर के मुद्धे है, लेकिन इस मुद्धे पर किसी का जो रोग नेता है, या आम आदमी है, जो पैड़े है बाजपाता, उनके बच्चे इस मुद्धे पर नोखरी तो नहीं कर सकते ना, नोखरी तो रोजगार एक्षरेशन करने पड़ेंगे, उस इन मुद्ध एक शुद्धे है बाज़ करते हैं, तो ना आपके पास नेत्र तो नहीं है, कैसे उतरेंगे, सालग पाई इस नेत्र तो है, लेकिन हम चाहिब अगरी प संद्यान देगाईन, नेत्र तो है, कोंग्रिस पारी, बड़ेन दिए वी निता हैं, लेशा कुए और लिए ते रह आएंगे दोबारा लड़ेंगे जन्ता के बीच पर आएंगे जन्ता के बीच पर आएंगे जन्ता जरूर उन्हें इसने गरेगी प्रेंचा जी नहीं लगातार जिस तरह से अपना भेवार दिखाए लोगों ने उसको लाइक भी किया चीक है मैं आता हूं के पास राब निवास जी एक सवाल मेरा आपसे यह है कि क्या मिल रहा है आप लोगों को समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों के परचे फड़वा रहे हैं आप लोग नामांकर न करने देने के लिए मेरे दोनों हाथों फैक्टर दोनों पैरों हुआ था मेरे प्रत्यासी को समाजवादी पार्टी के गुंडों ने मेरे प्रत्यासी को अपनी गारी से उठा ले गए थे मेरे पास उसका वीडियो मैं आपको दखा सकता हूँ और पुलिस प्रसासन मौके पर खड़ा था ये तो समाजवादी पार्टी का पुराना इतिहात रहा है और उसका ये करेक्टर है कि अगर वो हारते हैं तो कहते हैं कि जावेद जी जावेद जी ये तो आपका इतिहात रह हुए एक भी मटर नहीं हुआ और आपकी जब सरकार 2017 के पहले थी तो हर चुनाव में मटर होते थे दंगा होता था लोगों के परचे फाड़े जाते थे लोगों ना मंगकर नहीं करने दिया आता था योगी जी की सरकार है कानून विवस्था चुछ दुरुस्त है कहीं कोई गरबड करेगा तो सीधे उपर जाएगा यह सब को पता है इसलिए यहां कोई भी दाइगा नहीं कर सकता है अगर किसी का परचा खारीज हुआ है तो निर्वाचा नायोग है कोट है जा सकता है नहीं है लोग बता रहे कि इन लोग के पास कुछ वीडियो है जहां पर आप तो इस बहुत बड़े सी इस्पिरियंस होल्डर है क्यों कई बार आप लोगों किया है इसलिए आप ज्यादा अपनी बात ना रखें क्योंकि आप इसे माहिर है और भी योगी जी की सरकार है तो यहां अगर आपको लगता है कहीं कुछ समस्या है तो यह रोचा नायोग है जाकि देखिए अगर आपको लगता है कि अफ़र गलत वोथ आपको नयाय मिलेगा नयाय वो इस महिला को नयाय मिला लखेंपुर में जिसका चीर हरा कराया था यह तो उत्तर प्रदेश जनता ने नयाय दे दिया वहां कि सारी कि सारी विदास स्वाएं भारती जमतार पार्टी के पच्छम दे दिया ये तो आपको आइना दिखा दिया अब आगे संकर्स करिए जमता के बीचिंजाए आपको लगता है कि आप अच्छा काम करेंगे दो हजार सताइसे मनंबर आ सकता है लेकिन अगर आपका अच्छल रहा ऐसे ही आपकार करते रहे तो आप भूल जाइए योगी जी की सरकार है कोई गुंड़ाई नहीं कर सकता है जो गुंड़ाई करेंगे उसके लिए परिसान मत होई है वहां की जनता ने बता दिया ना उन नाव में भी हमको सारी की सारी सीटे मिली हर्दोई में हमको सारी की सारी सीटे मिले जिस बिटिया के नाव पर आप लोगो राज लिती कि वहां भी भारती अंतार पार्टी जीती क्योंकि वहां की जनता आपके आचन को जानती है फ़ता बौत है देगाली का बोत है ठीक है थीक है रामरिवाज जी बात पूरी करनीचे जावेथ जी मिचारे परेशान है क्योंकि अभी तुरूंच रव अधूरे परेशान है एक अधूरे परेशान रहा दो हजार चोबिस में अभी जैसे अख्लेश जी ने इस्तिफादिया उनको पता है कि प्लोग सभा में हम जीतने वाले नहीं है और जावेद जी जिनता मत करिये दो हजार चोबिस में नहीं आएगा क्योंकि आप लोगर यही आचनर रहा तो जनता आपको बराबर नकारती रहेगी जावेद भाई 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 पुलिस के साथ मिलका ये तो क्योंकि आग पास समर्थक प्रस्तावक थे नहीं वहीं साथ दिन लगाता ना मंगज चला अब आखरी दिन एक धंटे पहले जा रहे हैं वो तो आप जान्वूज के सरकार को बदनाव करने के लिए आरोप लगाने के लिए आखरी दिन जाते हैं आखरी दिन लगाता हैं अब हपते बर पहले 10 मार्च को देखा आपने इतली बुरीते हारे हैं तो भी उसी हार को नहीं पचा पार हैं आगे कैसे जितेंगे जनता ने अभी नका रहा है इस चुनावा में इनकारेगी और भारती जनता पार्टी और समर्थक जाविद भाई क्या कह रहे थे पूरी बात अपनी कर लिजे जल्दी से लिखे नितिन भाई प्राम निवास जी बहुत सम्मामित जेती हैं हमारे भाई की तरीके से लेकिन वो भाजपा की वो एड़वाईरी ये हमपर गुंड़ाई का इजाम लगाएंगे तो आपने क्या किया आपने लखीन पूर में क्या किया था आपके विदाग में उन्नाओं ने क्या किया था आपके फूर्व केंदरी ग्राय राजमंतरी ने सर्जापूर में क्या थिया था आपने कहा कांड़ाउं ने किया आप परचा चिनोंगे जिला पंचाय चुनाओं में आपने पूरा चुनाओं साकारी मसीमजी के बन पर लगा जिला धिकारी और फुली सजिच्छा आईजी आपके इस्टार परचारक बने थे आपने मद्दान आपने बीडी सी सदक्सियों का जिला पंचाय सदक्सियों का बला परण कराया मुकदमे नहीं कि कि अगर हमारे परचे में कि कि यह दूसरा सिर्ट जमा करने जा रहा है थे तो इसकी जानकारी भाजपाहियों को किस ने मतलब है कि जो निर्वाचन अभितारी था उतने भाजपाहियों को भी बाइरी के अंदर भाजपाहि कैसे पहुंचे वहां पर पुलिस दिपुलिस ने क्यों नहीं बढ़ाया ये इन सावानों कर जवाब का उन देगा ये गुंदाई नहीं कि क्या दिस सक्ता के वनका ठीक पिल्ट के भी कुछ वीडियो आए हैं किस नजर से आप इस राजनीती को और इसको देख रहे हैं जी नितिन जी हमारे बीजेपी के प्रवक्ता रामनिवास जी जो कह रहे हैं कि वाकई में जो है उत्तर प्रदेश में और केंद्र में जो है दूनों जगह जो है सुसासन है अगर कोई गुंड़े करेगा तो उपर भेज दिया है अभी अभी आपने कहा वाकई में जो है बहुत अच्छा सासन चल रहा है आपका लेकिन अगर सासन चल रहा तो यह सिर्फ जो है समाजवादियों के उपर क्यों चल रहा है जो आप सासन अच्छा चल रहा है उन पे क् आपके प्रसासनिक आला अफसर क्यों इन्वाल्व है आप अगर नियाय देते हैं अगर बराबरी के आपको हार का डर नहीं है तो अगले का परचा दाखिल होना चीए परचा दाखिल होगा लड़ेगा आप ने पहले से मन बना लिया ना आप तो यही करके जो है 300 सित ला रहे पहले ठीक है आप जो है 300 सित का जो है यूमर उड़ा दिया आपने जो है 270 के लगभग ले आए मैंडट जो है बहुत अच्छा मिला तो वही काम जो है फिर कर रहे हैं अब उसमें जो है जो लोग बीधान सभाह में जो है सीटे हाई वो सर्विधित है कि कैसे वो सारी सीटे आई है आप जो है एलेक्शन कमीशन को जो है अपनी हिसाब से चलाया आप दूसरे राज आपके पास जो है दूसरे राज से पुलिस ब्योस था मंगाने की क्या जुरुवत थी CRPF लगाते आप इतने चरणों में जो है साथ चरण में जो है चुना कराए आपने देख लिय आप हार रहे है वह सारी चीजे रही इसके बाद आप जो है कहीं बैलोट, और बक्स के दूसरी जगह जा रहा है बैलोट बॉक्स में जयुआ है जो हमने जीता है वो 51-52% हम जो है बैलेट बॉक्स जो है से ओटिंग मिली है हमें आप उसको देखिए आपने जो है लोकतंत की हत्या करके तांडों मचाया है आप जो है पूरी तरह से अस्फल रहे हैं और उसको छुपाने के लिए आपने प्रसास्तिक हटकंडे जो है पूरी तरह से जिसको चाहे वहां पे हरा दिया जिसको चाहे जीता दिया और इवें जो है यही काम जो आपके जो है इस समय एलसी के नामंकन का चल रहा है वही सीजे हार के डर से आप उनका परचा खारीच करा दे रहे हैं आप जो है कभी भी जो है लोगों की मुद्दों पर आईए अगर फिर भी मेंटेट पा गया है तो आप जो है उस पर खरे उतर के अच्छे कारे करिए जिससे समाज में एक अच्छा सुचवाटिता का परिचे दे और लोग यह ने कहें हम ने कहें या और पार्टियों के लोग ने कहें कि जो है जो आप सपा के गुंडे-गुंडे कहते थे आज सारे गुंडे आपके साथ है और आपके हां गुंडे ही हो रही है यह चीजे जो है ना कोई कहें जवाब ले लेते हैं राम निवाज जी नितिन जी अभी समाज अधी पार्टी के प्रवक्ता बंदू बोल रहे थे 2014 में सरकार इनकी थी हमारी पार्टी जीती हम लगातार जंता हमको समर्थन कर रहे हैं चिनाव जीत रहें क्योंकि आपका सुसासन ठीक होता जर फत्रा में चिनाव नहारते आप 2012 में जैसे सरकार बनी पूरे उत्तर प्रदेश में उसी दिन से जिस दिन आप मदगणना हो र पांच साल उत्तर प्रदेश लूटने के काम समाजवादी पार्टी गुंडों ने किया जिसको जनता ने 2014 में नका रहा फिर 17 में नका रहा फिर बचा खुचा 19 में नका रहा दोजार बैस नका रहा आप लगातार नकारे जाओगे उनकी जनता समझ चुकी है समाज्वादी पार्टी का मतलब गुंडागर्दी जो समाज्वादी पार्टी में काम करें समझें गुंडागर्दी को बढ़ावा दे रहा है आज अगर योगी जी की सरकार्म सो रोक लगी है मैं आपको बता दो भी हो रहा था कि साथ चुनाओ को हो है रहा है दो हजार चौदा में भी तो साथ चुनाओ में हुआ 19 में भी हुआ 17 में भी हुआ 22 में हुआ तो चणकों से बदल गए लेकिन पहले जब होता था चुनाओ तो सारे पेपर खून खराबे से रंग रहते थे इस चुनाओ 22 में हुआ है ये घटना आपको नहीं मिली होगी चुटपर घटना हो गई होगी कि कहीं कोई मडर हुआ हो क आचरण के अनुरूप के नेता बता रहे थे कि जो है बूत कैप्चरिंग हो रही हम इसको मानते नहीं जनता ने चार चार बार हमको मेंडन दिया है चार चार बार जिताने के हमको काम किया है कहीं कहीं हमने जनता के बीच हम काम किया है और आगे भी करेंगे और हम 2022 में आप आपका समाफ्त हो जाएंगे और 27 तक आपका समाफ्त पर्टी मो कहणते हैं, वो एक छत राज करना चाहते हैं, वो जो है लोक्तांतरिक मर्यादों को सा भारती संथीद्यान को नहीं मानते हैं, इसलिए जो है ये बाते जो है खुल के आ रहे हैं पहले भी आई हैं कि हम इतना सीट बा रहे हैं और एक चीज़ और इनका जो है नेरेटीव चला है कि जो है 50% उभी हमें करना है आप के माध्यम आपके TV की चैनल के माध्यम से सारे पार्टियों के लोगों को मैं जो है इसके जनता को यह आगाह कर देना चाह रहा हूं कि आज का मेरा जो डिबेट है अगर जिस दिन 50% कर लेंगे एक करेंगे आपको सजक रहना है जिस दिन इन्होंने कर लिया वो सारे हत्कंडे अपना के करेंगे यह देश गुलाम हो जाएगा गुलामी की तरफ जा रहा है ताना सा जनता Бगवाज थाहिए कर देश सामाजी नाय bedtime की जो है जो आव्धार्ना है बाबा साहब की आवधार्ना है वो पूरी की नत्नाबूत हो जाएगी और यहां पे मात्र जो है 85% के लोगों पे मात्र जो है, 15% के लोग ही राज करेंगे ओभी ताना साही के साथ और जो है पूजी वादी के साथ जल्दी से अभी हमारे मित्र कह रहे थे कि पंदरा परसंट कौंसा पंदरा परसंट आपको जो भी जानकारी नहीं है कि उत्तर प्रदेश की 80% जनता भारती जनता पार्टी साथ पुरा चुनाओ 20 और 80 परसंट हुआ अगर आपको विश्वास नहीं हो तभी दा कस्मीर फाइल आई जरा देखिए उसको देखने के बाद आप कभी नहीं सोचेगे कि भारती जनता पार्टी खिला कुछ काम करना है भारती जनता पार्टी जनता के बीच हम जा रही है लगातार आपके हां तो 288 परफिन लड़ाई है 20 परसंट वो लोग है जो राष्ट गरोदी है गुंडी पाफियां है ऐसी लोगों को 80% लोग उत्तर परदेश से खदेर ने काम किये करेंगे क्योंकि लगातार चार बार खदेर चुके हैं पाचवा फिर नंबर आ रहा चठे नंबर तक नितिन जी ऑई बोलना चाहरा हूं कि जो परिपार्टी अगना की बात हो रही है वहाजपा की गुंडे और सपा की गुंडे तो यह परिपार्टी मुझे कईन लगता है 2007 से चालूई थी यहां मजबूत से यहां मजबूत से मजबूत लोगा तूट जाता है कई जूटे ही कट्टा हो तो सच्चा तूट जाता है आज एक दूसरे के उपर प्रत्यारोप हो रहा है शुरुवात किसने की थी इसको भी देखना चाहिए ना मेरे साथी प्रवक्ता प्रस्पा की जो आरोप लगा रहे है तरीके से कि अलेक्शन कमिशन का दूरूपयों किया गया था यानि फिर इंशारा कर रहे हैं एक इवियम के अंदर कही ने का इपला हुआ है अरे महानुभाव अगर आपको लग रहा है कि आप इवम की सवाल उठा रहे हैं उसके उपर आपको भरोसा नहीं है तो क्यों पोस्टिंग पे उन्हों नीं किया था अधर्वाइस तो उत्तर प्रदेश की जन्ता नहीं करकर बात होती है कि पोलरीशन कर दिया पचासी वाली पचासी और पंद्रा वाली बात तो शुरुवात तो स्वामी परसाद मौरिया और समाजवादी पार्टी गडबंदन के नेता हो ने की थी भारती जंता पार्टी को मौका दे रहे हैं कि चुनाओ को पुरी तरीके दुरुकर्ण की आ जाए तो एक दूसरों पर आरोप प्रत्यारोप ना करते हुए अपनी कमिया ढूंड़िये जब देखो तब एवियों को वहाना बैलेट प्रपर से चुनाओ कराई है एवियम के अंदर गडब्ल हो रही है अरे बहा उत्तर प्रदेश की जंता ने आपको नकार दिया पूरी तरीके पोड़ेंगे मंधन करिये मंधन और आपको फिर भी लग रहा है कि नहीं गलत हो रहा है तो सब्कों पूतर यह संगर्ष करिए करीनी रहें टीवी डिबेट के उपर आरोप लगाएंगे जमिनिस्तर पर संगर्ष करेंगे नहीं तो नितिन जी कहीना कि विपक्ष में पूर सतिता है जुक्ष मेंगे ऑप एस चैनल के माध्यम से बोलना ना चाहर किका है आ प्रसासिक चीजिश के आरोप लगाये सारी चीजे मैंने कोई गलत नहीं कहा है और वो एक ग्यापन दे देने से चीजों का निश्कर से निकल जाएगा और हम जो है सड़क पर उतरेंगे उतर रहे हैं रही बात ये कि जो है टीबी पर बैट के डिवेट करने से जो है कोई महान नहीं बन जाता उसको जमीन पर जाना इननों नहीं जाता है जैसे अपना के जैसे अपना के मैं उसके अक्सेप्ट करता हूं लेकिन जो वास्टिक्ता है कभी स्याह मिट नहीं सकती है ठीक है ठीक है सुभा जी जल्दी से दिलीब जी आप आरोप लगा रहे हैं उपर से यह भी बोल रहे हैं कि हम जनता के जनादेश को श्रिकार करते हैं तो EVM के उपर अपनी हार का ठीकरा क्यों फोड़ने हैं अगर आप सुन लीजिए अगर आपको अभी भी लग रहा है कि आपका EVM के उपर भरोसा नहीं है तो EVM से जब चुनाओ होता था आप आपने कुछ बोला था बीच में अपनी बात पूरी की जब मरियादा को तो आजमी क्या करेगा आवेश कुमानो सभाव है मैं तो परख़ द्यादा नहीं है कि आप देखे आप देखेए कि आवेश कुमानो सभी होता और देना गया तिरे सब्सक्राइब परोगता नहीं कि आप ने किया था कि एक मार्क कारण EBM नहीं हो, कि हम EBM पर ही हम चुनाओ लगके आए हैं, हमने EBM से चुनाओ भी जीता, लेकिन आप यह देखिए, आप बहुत प्रेशी गिदान सबाएं, कि 10,000 से जीत गया, उसी मदगावना को रुपवा कर वहीं पर उसको DJ का साइटिफिकेट नहीं, रात दो बजे भी काउंटिंग का अधेस, और दो घंके बाद, दूसरे दो पांच हजाते, बोट कितना टोटल पोल हुआ, जो चुनाओ आई-ओ की वेताई बगता रही है, लेकिन जब गावना हो रही है, तो वो परसंटेज उसका 3%, 5%, 7% तक बढ़ा हुआ मिला, यह जो दे सकता हूं, जिसको आप लोग चेक भी कम लेंगे, यह कि, पॉल में क्या हुआ, और क्रौंटिंग में क्या हुआ, यह परसंटेज में, अधर कैसे आया, यह कि, हम जनादेश, आप तो अगर जनता ने किसी भी तरीके से दिया, आप में हासिल किला है, तो आपको इस बात कि चुंता होनी चाहिए कि दो हजार कर दो आदेश, वो हम बाइस तक पूरे नहीं कर पाए, इस समय सीमा क्या होगी, आप उसका आप ने वादा भी किया लेके, कि हम बिजली का बिल हाफ कर देंगे, तो बिजली का बिल हाफ करेंगे, यह आप करेंगे, यह आप 24 के अखिलेजी पर आउरोप लगा, अखिलेज जी उसकी मैजार होंगे उसके, तो उनके वहाँ यह कही नेता है, ना कोई कोर्ण गुरुप है, ना कोई कमीटी कमीटी किसे ले, यह अखिलेज जी बहुत ज़्यदा सलाव लेते तो उन JPAN से ले ले Global did लेगे तो दो लोग आद बाकी तो सब वो नमूने हैं जो आगे पिछे रहते हैं उनका ना कोई राजनेतिक इतिहास है वो सब अखिले जी कृपा पर बन गए अब दुबारा बनने वाले नहीं हैं तो जिस पार्टी में सलाहकार समू नहीं होता है उस पार्टी का हमेशा फत्यानास होता है वही सपा क हो रहा है मनीत यागी जी मैं आपसे यह पूछना चाहा रहा था कि सब ने इवीम पर ठीक ना फोड़ दिया है कि इवीम की गड़बड़ी हुई है कुछ अधिकारी मिले हुए थे और इसी वज़े से बीजेपी चुनाव को जीत गई है क्या कॉंग्रेस भी ऐसा सोचती है और दूसरा सवाल आपसे यह है कि अब कॉंग्रेस की आगे की रणनीती क्या होगी पहले तो अपनी पार्टी को भी बचाना है और उसके बाद उत्तर प्रदेश में जन्ता के बीच भी जाना है कैसे होगा लोक्तंत्र में जन्ता निर्ने ही सर्वो परी है अब हमारी हार हो चुकी है बाद पाद जीत गई तो बाद पाद गुश्व को सुब कामना इस समय दे नी चीनि क्योंकि जन्ता से निर्ने जन्ता जनार्दन है उसका सम्मान रखना चाहिए अब हम कहा कहा विपल होए हम लोगों को भी समझना चाहिए जहां चुना पूरा पोरा पोल्लाइजेशन के तैस हो रहा था हिंदू एक तरफ मुसलिम एक तरफ सब को देख रहा था प्लस एंट चुनावायोग बुलाए तो चुनावायोग के सामने रखते जाएं सब बाते लेकिन कोंग्रेश पाइटी के जहां तक बात है हम लोग जो जन्ता जुड़े मुद्धे हैं उसके लिए संगर्ष लगातार करते रहेंगे और जहां जा अन्याय हो तो प्रियंक गांदी जी चुनाव का हो चाहे उन्ता के बीच में लड़ेंगे तो उत्तर प्रदेश में जहां एक तरफ सरकार के दूसरे कारेकाल के शपद्गर्ण की तयारी चल रही है तो वहीं अकले श्यादो अब उत्तर प्रदेश में रहकर ही बीजेपी के खिलाफ लड़ाई लड़ते हुए भी नजर आएंगे और सरकार की नीतियों के खिलाफ सवाल जवाब करते हुए विधान सभा में दिखाई देंगे, सड़कों पर भी दिखाई दे सकते हैं, हाला कि आजकल राजनिती का वो ट्रेंड नहीं बचा है कि नेता सड़क पर उतर करके विरोध प्रदर्शन करे या फ इसली बार वो उत्तर प्रदेश में नहीं थे, इस बार अगर हैं, तो कितना बदलाओ समाजवाधी पार्टी के अग्रिशन में आएगा ये देखना एहम है, फिलाल आजकी डिबेट में इतना ही मुझे दीजैन मती, पुस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार